हे दोस्तों, welcome है आपका Fantasy Expert News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। इस वीडियो में मैच कवर करने जा रहे हैं सेकंड ओडीआई मैच जो कि रीशेड्यूल हो चुका था, Sri Lanka women versus Bangladesh women. इस मैच को हम लोग कंप्लीट डिटेल से कवर करेंगे क्योंकि ये टोटली डिपेंड रहेगा कौन सी टीम बैट फर्स्ट कर रही है, कौन सी कौन सी टीम जो है वो बैट सेकंड कर रही है, उसके ऊपर डिपेंडेंट गेम है। तो टॉस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पर रखने वाला है। तो आइए इस कंप्लीट मैच को हम लोग एनालाइज करते हैं और टीम फॉर्मेशन हम लोग क्रिएट करते हैं स्मॉल लीग्स और ग्रैंड लीग के लिए। कुछ दो से तीन प्लेयर मैं आपको बताऊंगा जो लोग आपको स्पेशली जीएल में रोटेशन करना है, क्योंकि इस मैच में जीएल खेलना आपके लिए इजी भी रहेगा और विनिंग भी इजी है। टेलीग्राम चैनल पे मैं अपनी विनिंग्स भी डालता रहता हूं, आप लोग चाहें तो मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। देख लीजिए मैं किस तरीके से विनिंग कर रहा हूं। तो जब बड़ी नहीं है लेकिन हाँ इतनी तो है कि मैं महीने भर में अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न कर सकता हूँ, जो कि एक जॉब से भी ज़्यादा बेहतर है, कोई जॉब करने से ज़्यादा बेहतर है। तो यहाँ पर देख लीजिए किस तरीके से मैं विनिंग कर रहा हूँ, तो आप लोग भी विनिंग कर सकते हैं। करना कुछ नहीं है, at the rate fantasy expert news search कर लीजिएगा टेलीग्राम पर, तो आपको हमारा चैनल जो है वो मिल जाएगा। नहीं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तो लिंक है ही है, वहाँ से आप लोग जुड़ सकते हैं। सीधे मैं बात करता हूँ इस मैच के इन्फॉर्मेशंस की। तो ये बिल्कुल ही न्यू ग्राउंड है, यानी क्लब मैचेस जहाँ होते हैं ना वो वाला ये ग्राउंड है, बहुत बड़ा ग्राउंड नहीं है। सिंहालेसे स्पोर्ट्स क्लब ये इसका नाम है इस इस वेन्यू का। ज़्यादा मैचेस यहाँ पर हुए नहीं है। वुमेंस के ओडीआई मैचेस हुए हैं जिसमें बैटिंग फर्स्ट करते हुए थ्री मैचेस विन किए। देखो वुमेंस के मैचेस हैं, टॉस पर डिपेंडेंट काफ़ी ज़्यादा होते हैं। अब टॉस जीता है ऑस्ट्रेलिया ने, पहले बैट किया है तो ऑब्वियसली ऑस्ट्रेलिया एक अच्छी टीम है वुमेंस की, वो यहाँ पर विन कर सकती है, चाहे स्लो विकेट हो चाहे अच्छा बैटिंग विकेट हो, तब भी वो इस विन कर सकती है। तो यहाँ पर मैटर करता है कौन सी टीम जो है वो स्ट्रॉन्ग है, किसी के पास बल्लेबाजी में डेप्थ है, बॉलिंग डिपार्टमेंट किसका अच्छा है, उसी के अकॉर्डिंग टीम क्रिएट करते हैं। देखो यहाँ पर मैं क्लियर कट आपको बताना चाहूँ ना, तो श्रीलंका वुमेन्स जो है वो फुल्ली फेवरेबल है, क्योंकि बॉलिंग डिपार्टमेंट में उनके पास में अच्छी खासी डेप्थ है, प्लस बैटिंग डिपार्टमेंट में ज़्यादा नहीं है, लेकिन उनका जो बॉलिंग है ना, बॉलिंग में बहुत ज़्यादा डेप्थ है, जो कि बांग्लादेश वुमेन्स को बहुत जल्दी आउट कर सकती है। ठीक है, ज़्यादा बड़ा स्कोर नहीं रहेगा। रिसेंट मैचेस आप लोग देख लीजिए, वेस्ट इंडीज और श्रीलंका वुमेन्स श्रीलंका वुमेन्स के बीच में भी मैच हुआ, क्या स्कोर रहे, सॉरी ये ये गेम्स जो है वो ओडीआई के गेम्स है जो कि इसके अंदर मेंस भी खेले हुए हैं। वेस्ट इंडीज़ खेली, श्रीलंका खेली, श्रीलंका ने जीता। ये मैं जस्ट आपको ये बताना चाह रहा था कि बैटिंग फर्स्ट करते हुए कैसे टीम्स ने यहाँ पर विन किए हैं, चेज़ करते हुए कैसे विन किए। तो चेज़ करते हुए विन यहाँ पर ज़्यादा होता है। देखो मेंस के मैचेस की हम लोग बात नहीं करेंगे, मैं आपको सीधा सेट प्लेइंग इलेवन में समझाता हूँ कैसे आपको प्लेयर्स अपनी टीम में रखने चाहिए।
देखो, सबसे पहले मैं मार्क करके बताता हूँ कौन से प्लेयर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिनको ड्रॉप नहीं करना है। फर्स्ट तो मैंने जो मेंशन किया हुआ है, चमारी अट्टापट्टू टीम की कैप्टनसी करते हैं, ऑफ ब्रेक गेंदबाजी पूरे सात से आठ ओवर और कभी कभार दस ओवर भी पूरे डाल देती हैं, तो ये तो एक इंपॉर्टेंट सिलेक्शन है। बॉलिंग डिपार्टमेंट से ओशादी राणा सिंघे और आइनोका रनावीरा, ये दोनों स्पिनर्स जो है ना इनकी टीम के की बॉलर्स है, जिनको आप कभी भी ड्रॉप नहीं कर सकते क्योंकि ये बंचेस में विकेट लेके जाते हैं, यानी बंडल्स में विकेट लेके जाते हैं। ये तीन प्लेयर आपको कभी नहीं ड्रॉप करने चाहिए। फिर बात करते हैं फोर्थ प्लेयर इनकी टीम की तरफ से कौन होना चाहिए, कविशा दिलहारी, जो कि मेरे कल के लिए ट्रम्प प्लेयर रहेंगी और गेम चेंजर जिनको कह सकते हैं वो ये प्लेयर है, क्योंकि एज अ ऑलराउंडर टीम में खेलती है, ऑफ ब्रेक गेंदबाजी भी करती हैं, बॉलिंग इनको मिलती है। तो ये फोर प्लेयर्स मेरी टीम में कंफर्म रहेंगे, आप स्मॉल लीग में इनको ऐड करना ही है। अब बात करते हैं जैसे ही फिफ्थ प्लेयर के सिलेक्शन आता है। अब फिफ्थ प्लेयर में क्या करेंगे, हम रोटेशंस करते हैं। हर्षिता समारा विक्रमा, विशीमा गुनारत्ने और दुलानी अभी न्यू न्यू न्यूली स्क्वाड में ज्वाइन है ये, नीलाक्षी दी सिल्वा और प्रसादनी वेराकोटी जो कि बहुत एक्सपीरियंस प्लेयर है, 54 टू 55 मैचेस ओडीआई के खेल चुकी है। तो जो फिल्टर्ड प्लेयर है ना, यहाँ पर एक दो तीन, यहाँ से फिर यहाँ से चार, ये प्लेयर जो है इंपॉर्टेंट है। और पाँचवें में यहाँ से मैं बताऊँ, एक दो तीन चार, यहाँ से ये हो गए, फिर एक प्लेयर कौन रह गया, एक दो तीन चार प्लेयर तो ये हमारे डिफ़ॉल्ट है। और फिफ्थ प्लेयर जो आपको लेना है वो वेराकुड्डी को आप लोग अपनी टीम में रख सकते हैं, क्योंकि एक्सपीरियंस प्लेयर है, मिडिल फेज में या फिर लोअर मिडिल ऑर्डर में भी आती है ना तो भी स्कोर कर सकती है। तो पाँच वो पाँच ये मेरी तरफ से फिक्स होने चाहिए, आपको बोलूँगा इनके साथ में जाइएगा, ये पांच आपकी टीम में डिफ़ॉल्ट चॉइस में होने चाहिए। बात करते हैं बांग्लादेश वुमेन्स की तरफ से। देखो बेंच पर भी अच्छे प्लेयर्स हैं इनके पास में, ऐसे नहीं है। यहाँ पर हसीनी परेरा अगर खेलती है ना तो ये आपकी टीम में हो सकते हैं, टॉप ऑर्डर में बहुत अच्छी बैटिंग करती है। प्लस एक और बॉलर है सुगंधिका कुमारी, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर ये खेलती है तो ये भी आपकी टीम में होने चाहिए। मालशा सेहानी, ये काफ़ी लोग इग्नोर करते हैं, अगर ये खेल गई तो मेरी टीम में आपको खेल दिखेगी, ये स्मॉल लीग हो चाहे वो ग्रैंड लीग हो। <clears throat> तो बात करते हैं तो कोई ज़्यादा आपको सोचना नहीं है, सोचने का मतलब आपको सीधे सेट सिलेक्शन है यहाँ पर कि आप लोग एक विकेट कीपर को पिक कीजिए जो कि स्टंपिंग के पॉइंट्स दिलाएंगे, प्लस टॉप ऑर्डर में बैटिंग करिए, इनको आपको रखना है। नाइगर सुल्ताना कैप्टनसी करिए, ट्वेंटी थ्री प्लस का एवरेज है, मैं आपको स्टेट्स भी बताऊंगा, आपको मस्ट पिक में रखना है। फिर उसके बाद में दोनों स्पिन गेंदबाज सुल्ताना खातून, क्योंकि लेफ्ट हैंडेड बैटर है तो अगेंस्ट वो बॉलिंग करेंगी ये सुल्ताना खातून, फ़हीमा फ़हीमा खातून और जहान आलम, ये पांच पिक यहाँ से बनती है, पांच पिक जो श्रीलंका वुमेन्स की टीम है वो बनती है। सिक्स प्लेयर में आप या तो एक एक्स्ट्रा बॉलर के साथ में जाइए श्रीलंका वुमेन्स के, या फिर आप लोग क्या कर सकते हैं फरजाना हक, चूँकि मिडिल फेज में बैटिंग बहुत अच्छी करती हैं। वैसे कुछ कुछ मैचेस पहले, यानी कुछ ट्वेंटी टू थर्टी मैचेस पहले ज़्यादा हो जाएगा वो तो फिफ्टीन टू ट्वेंटी ओडीआईज पहले क्या होता था, ये थोड़ी टॉप ऑर्डर में बैटिंग करती थी और बहुत अच्छा स्कोर्स करती थी। ये कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस थी पिछले कुछ टाइम पहले।
अभी फ़िलहाल में इनको थोड़ा सा डिमोट कर दिया गया है क्योंकि न्यू प्लेयर्स को मौका दिया है। फरजाना हक बहुत टैलेंटेड प्लेयर है, अगर जीएल में हम लोग एज अ डिफरेंशियल इन्हें रोटेट करेंगे तो हम लोग ग्रैंड लीग्स में रैंक ईजीली लगाएंगे। यहाँ पर बात करते हैं कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर बेंच प्लेयर में से, तो यहाँ पर कौन है, संजीदा अख्तर मेघला जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करती है, ये इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अब मैं श्रीलंका वुमेन्स के एक बार प्लेयर स्टेट्स जल्दी से अनाउंस कर देता हूँ क्या क्या है। ओडीआई में देखिए प्रसादनी वेराकोडी 2011 से शायद ये खेल रही है और बहुत एक्सपीरियंस प्लेयर है। मस्ट पिक में आप स्मॉल लीग में टीम को स्मॉल लीग की टीम में आप लोग इंक्लूड कर सकते हैं। हर्षिता समारा विक्रमा ग्रैंड लीग की प्लेयर है, स्मॉल लीग में आप लोग रोटेशन करते हुए रख सकते हैं, मैं फिलहाल के लिए नहीं लूँगा। नीलाक्षी डी सिल्वा कभी कभार बॉलिंग करती है, बहुत रेयर केस में, एज अ बैट्समैन ज़्यादातर ये प्ले करती हैं, तो ग्रैंड लीग में ही कंसिडर करेंगे तो अच्छा है। हसीनी परेरा बहुत ही टैलेंटेड प्लेयर है और स्कोर करती है, क्विक स्कोर करती है, टी ट्वेंटी क्रिकेट में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करती है, लेकिन जब लंबा फॉर्मेट हो जाता है ना ओडीआई, उसके अंदर ये थोड़ा सा परफॉर्मेंस इनका डाउन रहता है, तो ये भी स्मॉल लीग में अभी अवॉइड करना है, लेकिन जब जीएल खेलेंगे तो हम अपनी टीम में रोटेट करेंगे। विशिमा गुनारत्ने जीएल में है, इमिशा दुलानी जीएल में रखना है, बाकी करुणा रत्ने है, चमारी अट्टापट्टू मस्ट है पिक, कैप्टनसी की सबसे बेस्ट चॉइस स्मॉल लीग में। औषधि राणा सिंह, कविशा दिलारी, ये तीनों डिफॉल्ट चॉइस है, ड्रॉप करना ही नहीं है, नो ड्रॉप प्लेयर्स की लिस्ट में आते हैं, आपको तीनों रखने हैं। उसके बाद में यहाँ से आइनोका रनावीरा और सुगंधिका कुमारी, ये दोनों भी खे जैसे रनावीरा खेलेंगे, सुगंधिका कुमारी अगर खेलती है तो इनको भी अपनी टीम में रखना चाहिए। बाकी बाकी उद्देशिका प्रबोधनी है, ये जीएल में ट्राई करेंगे क्योंकि विकेट टेकर बॉलर नहीं है, लेकिन जीएल में वही है, एक से दो विकेट ले गई तो आपका सीधा खत्म, क्योंकि वुमेंस के मैचेस जो स्मॉल लीग जो होती है ना वो टेन टू ट्वेंटी पॉइंट्स में, पॉइंट्स के डिफरेंस में ही हम लोग हारते हैं या जीतते हैं, तो आपका एक गलत सिलेक्शन आपको लॉस करवा सकता है। तो ये खेलते हैं तो पूरी बॉलिंग डोमिनेटेड टीम बना लेना बना लेना है, कब, जब श्रीलंका पहले बॉल कर रही हो, ठीक है, यानी सिक्स प्लेयर आप लोग बांग्लादेश प्लेयर के साथ में न जाके आप लोग इनके साथ में जाइएगा, उदेशिका प्रबोधनी के साथ में। बांग्लादेश की तरफ से बात करते हैं, जो बेस्ट प्लेयर है नाइगर सुल्ताना, शमीमा सुल्ताना, दोनों को आप अपनी टीम में रख सकते हैं। फरजाना हक नाइन फिफ्टीज़ लगा चुकी हैं, सबसे एक्सपीरियंस यहाँ पर लगती है मुझे, जो कि मिडिल फेज में बैटिंग करते हुए दिखेगी। जीएल के लिए आप लोग रोटेशन में इनके लिए इनको रोटेट आप जरूर कीजिएगा। मुर्शिदा खातून है, ट्वेंटी का एवरेज है, जीएल में ही मैं ट्राई करूंगा, मैं स्मॉल लीग में अवॉइड करने वाला हूं। लता मोंदल, ये भी जीएल के ही प्ले पिक रहेंगी। रितु मोनी जो बॉलिंग करती है राइट आर्म मीडियम, तो इनको आप लोग ट्राई कर सकते हैं एक ग्रैंड लीग के अंदर रोटेशन करते हुए, स्मॉल लीग में आप लोग अवॉइड कर सकते हैं। बाकी यहाँ से राबिया खान, सुल्ताना खातून, ये आपके लिए की प्लेयर रहेंगी कल के मैच में। काफ़ी लोग इग्नोर करेंगे, ten to twenty twenty to fifteen percent selection रहेगा, लेकिन ये आपके लिए की प्लेयर है। जो लोग इनको अपनी टीम में रखेंगे वो विन करेंगे, जैसे कि मैं रखूँगा ही इनको। नाहिदा अख्तर, फहीमा खातून दोनों अपनी टीम में होंगे। जहानरा आलम अगर जगह बनी मेरी टीम्स के अंदर तो मैं इनको पिक करूँगा, अदरवाइज़ छोड़ दूंगा। संजीदा अख्तर मेघला अगर खेलते हैं तो मैं अपनी टीम में बैक कर लूँगा। ये देख लीजिए हेड टू हेड में, हेड टू हेड का कोई इतना ज़्यादा मैटर नहीं करेगा। मैं आपको बात करता हूँ बेस्ट कैप्टनसी के लिए कौन कौन है। स्मॉल लीग में चमारे एटापट्टू, आयनो रणवीरा दो सबसे सेफेस्ट ऑप्शन है, इनको सीवीसी करेंगे। थर्ड ऑप्शन में जा रहे हैं नाइगर सुल्ताना, अगर 50 प्लस स्कोर कर देती है तो आपके लिए अच्छी वीसी हो सकती है। ये तीन तो हो गई सेफ। बात करते हैं ग्रैंड लीग के अंदर। ग्रैंड लीग के अंदर एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिन गेंदबाज फहीमा खातून, ये मेरी टीम की क्या हो सकती है, जीएल में वीसी हो सकती है। औषधि राणा सिंह, ये मेरी टीम की वाइस कैप्टनसी हो सकती है। जीएल में आप लोग कैप्टनसी भी किसी एक टीम में इनको दे सकते हैं। डिफरेंशियल पिक्स जो कि काफ़ी लोग अवॉइड करेंगे, जो कि मैंने एक तो बता ही दिया है, मैं इवन स्मॉल लीग की टीम में भी लूँगा सुल्ताना खातून को, लेकिन एक जो मैंने आपको बताया ना 52 मैचेस ओडीआई खेल चुकी हैं प्रसादनी वेराकुड्डी, ये आपकी टीम में होने चाहिए क्योंकि स्टंप के पीछे आपको विकेट स्टंपिंग के पॉइंट्स दिलाएगी, प्लस बैटिंग भी कर लेती, फर्स्ट बैट करती तो आपके लिए बेटर ऑप्शन रहेगी क्योंकि बांग्लादेश वुमेन्स के ऑल आउट होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो बहुत अच्छी पिक है। जीएल में इनके साथ में आपको रोटेशंस करने हैं। आइए टीम क्रिएट करते हैं। कैसे टीम्स क्रिएट की होगी? वैसे मैं अगर आपको टीम दिखाऊं तो मेरी कुछ इस तरीके से टीम बन रही है। जहानरा आलम, फ़हीमा खातून, नाहिदा अख्तर, सलमा खातून, रणवीरा और ये पूरी टीम मेरी इस तरीके से है जो स्मॉल लीग की टीम है। आप लोग क्या कर सकते हैं, समारा विक्रमा जो है ना, हर्षिता समारा विक्रमा, इसको ड्रॉप करके नीलाक्षी दी सिल्वा, फरजाना हक, मुर्शिदा खातून, इनको आप लोग अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे कि मैंने बोला फरजाना हक मिडिल ऑर्डर में आके बहुत अच्छा खेल लेती हैं, तो ये आपके लिए एक पंटर पिक साबित हो सकती हैं जीएल के लिए और स्मॉल लीग के लिए भी। बाकी सभी लोग क्या करेंगे, समारा विक्रमा के साथ में जाना चाहेंगे। अगर मैं रहूँगा, मैं यानी बैट फर्स्ट कर रही रहेगी टीम बांग्लादेश वुमेंस की, तो मैं फरजाना के ऊपर रिस्क लूँगा और इनको अपनी टीम में पिक करूँगा। तो ये मेरी स्मॉल लीग की टीम है। इस तरीके से मेरा स्मॉल लीग का कॉम्बिनेशन बनेगा। जीएल में मैंने आपको बता ही दिया है कि एक प्लेयर तो ये मेरी है ही है सलमा खातून, इनको तो मैं अपनी टीम में रखूँगा ही हूँ, लेकिन अगर एक सुगंधिका कुमारी अगर खेलती हैं तो वो मेरी टीम में देखने को मिल जाएगी। जीएल के लिए बेस्ट सीवीसी के अंदर कई चमारी अट्टा पट्टा तो है ही है, लेकिन साथ ही साथ में कविशा दिलारी अगर फर्स्ट बैट कर रही है तो ये आपके लिए एक की प्लेयर रहने वाली है। तो होपफुली आप लोगों को ये कंसेप्ट समझ में आ चुका होगा। देखो मैं डिफ़ॉल्ट प्लेयर भी आपको मैं बता देता हूँ कौन से प्लेयर जो हैं वो डिफ़ॉल्ट रहेंगे, किनको आप लोग को नहीं छेड़ना चाहिए। यहाँ से जैसे कि ये प्लेयर जो है ना, आ, ये फ़हीमा खातून भी रखना है, जहानरा आलम है, और यहाँ से यहाँ से ये जैसे कि इन दोनों में से तो कोई एक है। ये देखो ये प्लेयर्स आपको छेड़ने नहीं हैं। आप लोग क्या कर सकते हैं, शमीमा सुल्ताना के प्लेस पे वेराकुडी को पिक कर सकते हैं। तो ये एक रोटेशन हो गया। ये नौ प्लेयर आपकी टीम में होने ही चाहिए, बस एक यहाँ पे नौ क्या आठ प्लेयर यहाँ पर आप लोग शमीमा सुल्ताना को स्मॉल लीग में रखेंगे। तो ये प्लेयर्स तो आपको छेड़ने ही नहीं है। अब रोटेशन करना है, एक तो बैटिंग डिपार्टमेंट में क्या करना है, समारा विक्रमा के प्लेस पे फरजाना हक, मुर्शिदा खातून, और फिर यहाँ से नीलाक्षी दी सिल्वा। ये तीन रोटेशंस रहेंगे जो कि मेनली इंपॉर्टेंट रोटेशन होंगे, वो फरजाना हक और यहाँ से मुर्शिदा खातून, ये दो इंपॉर्टेंट रोटेशन रहेंगे आफ्टर समरा विक्रमा, ठीक है। फरजाना हक को मैं रख रहा हूँ अपनी टीम में। और फिर यहाँ से एक जो स्पेशल पिक है वो मैंने आपको बता ही दिया है, सलमा खातून मैं अपनी टीम में रखूँगा। कैप्टन अट्टापट्टू और वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन में आपको मैंने बता ही दिया है कौन कौन से हैं। यहाँ से मैंने आपको क्लियर कट बताया था। औषधि राणा सिंह गए हैं, कविशा दिलारी है, जीएल खेल रहे हैं तो ठीक है। जहानरा आलम स्मॉली की पिक, अगर सुगंधिका कुमारी खेल रही है तो इनको अपने अपनी टीम में रख लेंगे, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया, इस तरीके से टीम क्रिएट होगी। वाइस कैप्टनसी में औषधि राणा सिंह है, कविशा दिलहारी, और जीएल में जो रिस्क ले सकते हैं वो फहीमा खातून को अपनी टीम में वीसी कर सकते हैं। तो ये मेरे जीएल की टीम है, ठीक है। समझ में आ गया होपफुली आपको। और आप लोग नहीं विन कर पा रहे हैं तो आप लोग टेलीग्राम चैनल पे जुड़िए सीधा और टीम्स कॉपी कीजिए। इतना कोई आपको परफेक्ट नहीं बोलेगा, मैं बोलूँगा टीम कॉपी कीजिए और खेलिए जीएल के अंदर, रैंकिंग लगेगी, जीतेंगे आप लोग। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। Thank you.